हालो फ्रेंड्स इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है मैं आज मिर्च का प्लांट लगाने जा रही हूं और मिर्च का प्लांट किस तरह से लगाने है और वीडियो को अंत तक देखे तो चलिए हमें स्टार्ट करते हैं कि मिर्च का प्लांट किस तरह से लगानी नॉर्मल आप सूखी हुई मिर्ची आप घर में यूज करते हैं उसे ही आप गमले में डाल दे और एक महिने के बाद यह अंक्री थो करके यह छोटा सा प्लांट हो जाएगा और इसमें जब तक ना अंक्री थो थोड़ा थोड़ा इसमें पानी डालते रहें चालिस दिन के होने के बाद बेबी प्लांट आप कहीं भी सेट कर सकते हैं जिस तरह से मैंने सेट किया है इसे एक महिने पहले ही रोक किया था मिर्ची की सीट से ही मैंने इसे लगाया है बेबी प्लांट मैंने तयार किया और इसे मैंने मिर्टी में सेट कर दिया है और देखें कि आपकी भी मिर्ची इसी तरह फलेगी बहुत सारे मिर्ची फले हुए हैं आपको दिखाई दे रही होगी और अभी इसमें फूल भी आ रहे हैं और फूल लग रहे हैं और बहुत सारे मिर्ची फली हुई है एक बार आप इस तरह से ट्राइ करें और गमले में भी लगाएं इधर भी मिर्ची लगी हुई है तो आप इस तरह एक बार मिर्ची का प्लांट लगाए घर में और ध्यान रहे कि फूल जब खिलने लगे तो पानी की मात्रा कम कर दे पानी जादा न डाले और कीड़ा अगर लगे निम की पत्ती को बॉयल्ट करे और इसका पानी स्प्रे करे तो इससे आपकी मिर्ची बची रहेगी और अच्छी रहेगी तो मैंने देखिए लगाये हैं बहुत सारे प्लांट एक गमले में ही लगाये हैं एक पर आप जरूर ट्राइ करें अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज प्लीज लाइक सेयर और सस्क्राइब करें थैंक पूर वाचिंग वीडियो तो